गुड बॉर्निंग एवरिवान, तोडे वी एर गुएंग टो डिसकॉस अबाउट जनेराल नॉलेज, आवार टॉपिक इच सुपरलेटिब टॉलेश्ट, मींस सबसे उचा सिखर, तो ये चैप्टर हम पिछले क्लास में पढ़े थे, आज हम इसका कोशिन अंसर डिसकॉसन क मतलब स्टेचू अब यूनिटी दुनिया का सबसे उचा स्टेचू है, नॉमबर तू, इन वीच कांट्री इस तोलेश्ट होटेल लोकेटेट, आज हम इस यू एई, मतलब यू एई कांट्री में सबसे उचा होटेल होता है, नॉमबर त्री, वीच अब दा फोलोईग इस दुनिया का सबसे उचा बिल्डिंग यानि की इमारत है, नॉमबर फूर, वीच अब दा फोलोईग इस तोलेश्ट रोलर कोस्टर इन दा वर्ल्ड, एन्सर इस किंग्डा का, मतलब दुनिया का सबसे लंबा और उचा रोलर कोस्टर मींस एक एम्यूजमेंट पार्क में थ थोड़ा उचा बना हुआ रेल पट्री जिसके उपर कार्श जाते हैं, उसको रोलर कोस्टर कहा जाता है, जो किंग्डा का पर अवस्तित है, नॉमबर फाइब, वेर केन यू फाइंड हसानी मोस्क, एंसर इस मोरोको, मतलब हसानी मोस्क मोरोको में दिखाई देता है, नॉमबर शिक्स, वीच अब दफोलोइंग होल्ड्स द रेकर्ड फार बिइंग द टॉलेश्ट मॉनुमेंट इन द वर्ल्ड, एंसर इस गेटवे आर्क, मतलब गेटवे आर्क, दुनिया में सबसे उचा स्मारक होने का रेकर्ड बनाया है, नॉमबर सेवेन, वीच अब द फोलोइंग इस द टॉलेश्ट टॉलेश्ट टावर इन द वर्ल्ड, एंसर इज, द पेट्रोनस, मतलब द पेट्रोनस, दुनिया का सबसे उचा ट्विन, मिन्स, एक दूसरे से लगा हुआ दो टावर है, नॉमबर एट, वीच इस द टॉलेश्ट रेसिदेंश्याल बिल्डिंग इन द वर्ल्ड, एंसर इज, 432 पार्क एविन्यू, मिन्स, 432 पार्क एविन्यू, सबसे उचा रेसिदेंश्याल बिल्डिंग यानि की नीवास भवन है, मतलब यहाँ पर सबसे उचा इमारते का नाम दिया होगा और यहाँ पर वो कौन से जगा पर अवस्तित है दिया होगा, तो हमें सबसे उचा इमारत और वो कौन से प्लेस में है, वहाँ पर मैच करना है, तो देखे नमबर वान पर है किंगडा का जो की न्यू जर्सी पर अवस्तित है तो हम वान को C में मैच करेंगे नमबर टू स्टेचू अप यूनिटी जो की गुजराट में अवस्तित है तो हम टू को D में मैच करेंगे नमबर थ्री बर्च खलीफा बर्च खलिफा दुबई पर अवस्तित है तो हम 3 को E में मैच करेंगे नमबर 4 पर है वाशिंग्टन मॉनुमेंट वाशिंग्टन मॉनुमेंट मिजोरी पर अवस्तित है तो हम 4 को E में मैच करेंगे नमबर फाइब पर है गेटवे आर्क गेटवे आर्क वाशिंग्टन डीसी में अवस्तित है तो हम फाइब को बी में मैच करेंगे तो यह था आज का चैप्टर सुपर लेटिप टॉलेस्ट आज का आपका होमवार्क है इसारा कोशिन अंसार मेरे को बुक पे करके दिखाना थैंक यू